Hello, welcome you all on my channel. I am Sandeep Yadav और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। आपके सामने सुबह सुबह फिर से हाजिर हूँ वो आपका एक और सेशन लेकर। कल एडवांस में एक सेशन डाला था आपके लिए और एक सेशन अब आपको मिल जाएगा। तो सीधी सी बात है, जब तक हम हैं तो फिर क्या गम है, मैटर बहुत है अपने पास, ठीक है। आपको दिख ही रहा होगा सामने टोटल एग्जाम में आई हुई वो कैब है, टोटल एसएससी में आई हुई वो कैब है, यहीं से आपका लग जाएगा। कोशिश मेरी यही रहेगी कि जो भी आपके एंटोनिम सिनोनिम्स या वो कैब यहाँ से आए, ठीक है, वो 80 टू 90 परसेंट आपके यहाँ से लगे, ठीक है, ये मैं उम्मीद करता हूँ और जो कि लग जाएगी आपके यहाँ से, ठीक है। तो बस आप अपना प्यार देते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक कर दें और शेयर ज़रूर कर दें वीडियो को। बहुत कम व्यूज़ आ रहे हैं, ठीक है, तो थोड़ा वीडियो को आगे बढ़ाइए। और वीडियो यदि थोड़ा भी ब्लर कर रहा है तो प्लीज़ थोड़ा वीडियो को टाइम दें, पंद्रह से बीस सेकेंड टाइम दें, अपने आप क्लियर होगा, ठीक है। चलिए तो फटाफट मीनिंग पे आते हैं। सुबह सुबह नाश्ते के तौर पे अपने मीनिंग लेते हैं, क्लियर है। सबसे पहला वर्ड लिखा हुआ है इंट्रीपिड। इंट्रीपिड एक एडजेक्टिव होता है, ठीक है, इंट्रीपिड एक एडजेक्टिव होता है। एक सेकेंड रुकिएगा। इंट्रीपिड हुआ एडजेक्टिव, ठीक है, इसका मतलब होता है फियरलेस। देखो यहाँ पे लिखा हुआ है फियरलेस का मतलब जो बोल्ड होते हैं, साहसी, ठीक है। डोंटलेस यहाँ पे एक वर्ड लिखा हुआ है, इसे नोट करिएगा, डोंटलेस, ठीक है। डोंटलेस के अलावा अलावा आप एक वर्ड लिख लीजिएगा यहाँ पे बोल्ड। क्या लिख लीजिएगा यहाँ पे? बोल्ड। आप एक वर्ड लिख लीजिएगा यहाँ पे करेजियस, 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 ठीक है। कितने वर्ड हो गए आपके? इंट्रीपिड हो गया। ये वर्ड आपको याद रखने हैं, बोल्ड वगैरह फियरलेस वगैरह सभी को याद होते हैं। इंट्रीपिड बहुत अच्छा वर्ड है, फियरलेस आ जाएगा उसके लिए, डोंटलेस याद रखें, बोल्ड यहाँ पे याद रखें, और मीनिंग्स होंगे वो आगे बताऊंगा ताकि माइंड पर प्रेशर ना आए। एक एक दो दो जितने भी याद रखें। अभी पहले जो वर्ड आपने देखा उसका मीनिंग आपको पता होना चाहिए। जब धीरे धीरे एक एक करके याद कर लोगे तो दो से तीन महीने में कलेक्शन इतना अच्छा आपके पास हो जाएगा कि सारा एग्जाम में बिल्कुल टनाटन होगा मामला, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए सेकंड पे। पार्ट्स ऑफ स्पीच जरूर याद रखना है हर वर्ड का, ठीक है। पार्ट्स ऑफ स्पीच याद रखना, अगर नाउन पूछा होगा तो सिनोनिम नाउन ही होगा, कोई वर्ब नहीं हो सकता उसका। तो अब्रोगेट का मतलब देखो यहाँ पे कुछ वर्ड लिखे हुए हैं आपके, ठीक है, कुछ वर्ड यहाँ पे लिखे हुए हैं। एब्रोगेट का एक तो रिपील यहाँ पे लिखा हुआ है, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, एब्रोगेट, ठीक है ना। इसका मतलब होता है समाप्त कर देना, ख़त्म कर देना, उन्मूलन कर देना, कोई भी नियम कानून है उसे क्या कर देना, ख़त्म कर देना, ठीक है। रिपील क्या होता है? रिपील। अब यहाँ से मैं इसके मतलब बता देता हूँ। एब्रोगेट वर्ब होता है, ठीक है, उन्मूलन करना, ख़त्म कर देना, ठीक है ना। जैसे मैंने कहा do away with all the evils, सभी बुराइयों को क्या कर दो, ख़त्म कर दो। Do away with repeal हो जाएगा। एक वर्ड लिख लीजिएगा यहाँ पे इरेडिकेट, इरेडिकेट। एक वर्ड यहाँ पे लिख लीजिएगा रूट आउट, ये एक फ्रेजल वर्ब होती है, इसका मतलब भी क्या होता है, जड़ से ख़त्म कर देना, root out all the evils, ठीक है। तो एब्रोगेट के कितने मीनिंग हो गए, रिपील आपके सामने है, do away with आपके सामने लिखा हुआ है यहीं पे, इरेडिकेट हमने लिख दिया है, ठीक है, रूट आउट हमने लिख दिया है, और लिख देते हैं एक दो, ठीक है, एक दो और लिख देते हैं, कॉपी में अपने लिखते रहिए। अबोलिश, अबोलिश, ठीक है, अपरूट लिख लीजिएगा एक वर्ड, अपरूट। यही वर्ड घूमते रहेंगे, इनसे ज़्यादा वर्ड्स नहीं होंगे, ठीक है ना। एक एक दो दो जितने भी याद रख सकते हो उतने याद रखें, क्लियर है। कोविनेंट होता है कोई भी लीगल कॉन्ट्रैक्ट, कोई भी लीगल समझौता, कोई भी संधि, ठीक है, नाउन होता है ये कोविनेंट। कोविनेंट लिखा हुआ है यहाँ पे, कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है, एग्रीमेंट लिख लेना, अग्रीमेंट लिख लेना। पिछले वीडियो में हमने एक वर्ड पढ़ा था यहाँ पर, प्रोटोकॉल, प्रोटोकॉल, ठीक है, प्रोटोकॉल यहाँ पे लिखे हूँ उसे, प्रोटोकॉल। एक वर्ड लिख लीजिएगा यहाँ पर, पैक्ट, पूना पैक्ट, फलाना पैक्ट, ढिमकाना पैक्ट, पैक्ट होते हैं समझौते, ठीक है ना, ट्रीटी जो होती है, संधियाँ जो होती हैं, ठीक है। तो कोविनेंट अच्छा वर्ड है, इसका मतलब होता है लीगली जो कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, लीगली जो संधि होती है, उसके लिए कोविनेंट का यूज़ किया जाता है। कॉन्ट्रैक्ट लिखा हुआ है इसमें यहाँ पे, ठीक है। फाइव पे आ जाइए, नंबर फाइव आपका कहता है ऑब्नॉक्सियस। ऑब्नॉक्सियस होता है एक एडजेक्टिव, ओ यू एस लिखा हुआ है। ऑब्नॉक्सियस का मतलब होता है हानिकारक। क्या होता है? हानिकारक। यहाँ पे लिखा हुआ है अनप्लीजेंट। अनप्लीजेंट इसका क्या होगा? सिनोनियम होगा। डिसगस्टिंग क्या होगा? इसका सिनोनियम होगा, डिसगस्टिंग, ओके। और आप क्या लिखेंगे यहाँ पे? हार्मफुल लिखें, इस वर्ड से आपको याद रहेगा, हार्मफुल लिख लीजिए, ठीक है। हार्मफुल के साथ साथ डेट्रीमेंटल लिखेंगे, लिखेंगे detrimental, M E N T A L, D E T R I M E N T A L. तो ओबनॉक्सियस के कितने मीनिंग हो गए आपके सामने? ओबनॉक्सियस के आपके मीनिंग होते हैं, एक तो अनप्लीजेंट हो जाएगा, डिसगस्टिंग हो जाएगा, हार्मफुल हो जाएगा, और क्या हो जाएगा? डेट्रीमेंटल हो जाएगा, डेट्रीमेंटल। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट देखते हैं। प्रोलिफरेट का मतलब होता है इंक्रीज करना, बढ़ाना, इंक्रीज रैपिडली इन नंबर, ठीक है, मल्टीप्लाई, टू रिप्रोड्यूस रैपिडली, ठीक है ना। तो सीधा सा मतलब रिप्रोड्यूस लिखा हुआ है, इंक्रीज आप लिख लें, यहाँ पे इसमें लिखा हुआ है इंक्रीज, ठीक है ना। एक वर्ड यहाँ पे लिख लीजिएगा मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई प्रोलिफरेट होती है वर्ब, इसका मतलब होता है बढ़ाना। स्ट्रक्चर्स हों, सेल्स हों, टिश्यूज हों जो बढ़ जाते हैं, जल्दी जल्दी बढ़ते हैं, रिप्रोड्यूस होते रहते हैं, ठीक है ना, उसके लिए लिखा जाता है इसे। चलिए नेक्स्ट आ जाइए पैराडॉक्स। पैराडॉक्स का मतलब क्या होता है? पजल होता है। क्या होता है? पजल, पहेली होता है, ये एक नाउन होता है, ठीक है ना। पजल जब आपने यहाँ पे लिख लिया तो एक वर्ड और लिख लीजिएगा इसके लिए, रिडल। क्या लिख लीजिएगा? रिडल, ठीक है। रिडल के साथ साथ एनिग्मा एक वर्ड होता है, E N I G M A, enigma, ठीक है ना। ये भी इसका क्या होता है? सिनोनिम होता है। क्लियर है? तो कितने वर्ड हो गए पैराडॉक्स के लिए आपके? पजल हो गया, पजल के अलावा रिडल हो गया, रिडल के अलावा आपका एनिग्मा हो गया। चलिए कोलोजल, कोलोजल होता है लार्ज और ग्रेट, विशाल, एडजेक्टिव होता है ये, ये होता है एडजेक्टिव, एक्सट्रीमली लार्ज और ग्रेट। एनॉर्मस लिखा हुआ है, बहुत अच्छा वर्ड है, ठीक है। एनॉर्मस लिखा हुआ है इसमें, E N O R M O U S, enormous, ठीक है। लार्ज हो जाएगा, ग्रेट हो जाएगा, एनॉर्मस हो जाएगा। एक वर्ड आप जियांट लिख सकते हैं, जी आई ए एन टी। चलिए नेक्स्ट बढ़िए, इंसेप्शन आ जाता है। इंसेप्शन जो आपका वर्ड होता है ये होता है नाउन। इंसेप्शन का मतलब होता है ओरिजिन, ओरिजिन का मतलब होता है शुरुआती बिंदु जहाँ से कोई भी चीज़ शुरू होती है, नाउन होता है, ठीक है ना। बिगनिंग लिख सकते हो, क्या लिख सकते हो? बिगनिंग, बिगनिंग, स्टार्टिंग लिख सकते हो, स्टार्टिंग। इंसेप्शन नाउन होता है, ओरिजिन लिखा हुआ है, स्टार्टिंग लिखें, किसी भी चीज़ का स्टार्टिंग पॉइंट, ठीक है ना। इनिशिएटिव बोलते हैं हम जिसको, इनिशिएटिव। ग्रैंडोर क्या होता है? मैग्निफिसेंस। स्प्लेंडर, स्प्लेंडर जो लिखा हुआ है ना, इम्प्रेसिवनेस, ग्रैंडोर का मतलब क्या होता है? नाउन हो गया, ठीक है, शानदार के रूप में लिखा जाता है ये। मैं थोड़ा इसको ऊपर ले जाता हूँ, वैसे जाएगा नहीं। मैग्निफिसेंस लिखा हुआ है ना, इसमें दो वर्ड हैं, उन्हें अंडरलाइन कर कर लीजिएगा। एक तो स्प्लेंडर लिखा हुआ है, S P L E N D O R, ठीक है, स्प्लेंडर। और क्या लिखा हुआ है, इम्प्रेसिवनेस, स्पेशली ऑफ अपीयरेंस और स्टाइल। दिखने में जो स्टाइल जो होता है वो इम्प्रेसिव कर दे, ठीक है ना, स्प्लेंडर हो, शानदार हो, वही क्या होता है, ग्रैंड्योर कहलाता है। क्लियर है। मैग्निफिसेंस, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, नाउन हो जाएगा आपका, नाउन। पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होगा इसका, नाउन होगा। नेक्स्ट पे आ जाइए, tramp. Tramp, a person who travels from place to place on foot in search of work और एज अ वेजरेंट और बैगर। वांडर्ड यहाँ पे लिखा हुआ है एक वर्ड, ठीक है ना, वांडर्ड। हमने कल एक वर्ड पढ़ा था, आवाराओं की तरह जो घूमता है, नोमैडिक एक वर्ड पढ़ा होगा हमने, ठीक है ना, nomadic, N O M A D I C पढ़ा था। उसके लिए हमने एक वर्ड और पढ़ा होगा, वंडरिंग, ये वही है, वंडरिंग, नोमैडिक, ठीक है ना। तो इसके लिए एक वर्ड यहाँ पे और लिखें, वेजरेंट लिखा हुआ है, बैगर भी कह सकते हैं, ठीक है, बैगर बड़ा छोटा शब्द रह जाएगा, वेजरेंट लिखें तो काफ़ी अच्छा रहेगा। नेक्स्ट आइए, कंसाइनी। कंसाइनी होता है नॉमिनी, इसको बोलते हैं हम नाउन। नाउन का मतलब रिसिपिएंट, जो रिसीव करने वाला होता है। नॉमिनी कौन होता है, रेसिपिएंट होता है, रेसिपिएंट होता है, recipient, R E C I P I E N T, recipient. सही बात बताऊं तो रिसीवर होता है नॉमिनी, कंसाइनी, नाउन। इन्फेचुएशन जो यहाँ पे लिखा हुआ है ना, इन्फेचुएशन नाउन ही होता है, लेकिन ध्यान रखना ये बड़ा शॉर्ट लिव पैशन होता है, जो कभी-कभी हमें जुनून चढ़ता है ना, कभी-कभी आज हमने सनी देओल की मूवी देख ली तो मेरे भी मन कर गया सनी देओल बनने का, ये बड़े शॉर्ट लिव जुनून होता है हमारा, तो उसे इन्फेचुएशन ही बोला जाता है, ठीक है ना। हाँ, तो यहाँ पे लिखा हुआ है शॉर्ट लिव्ड पैशन, पैशन। अब पैशन लिखा हुआ है उसके लिए आप प्री ऑक्यूपेशन लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन एक्यूरेट मीनिंग तो मैंने आपको बता ही दिया। जो भी आपका जुनून है थोड़े टाइम के लिए, जो आपको जुनून चढ़ता है किसी चीज़ का, वही इन्फेचुएशन कहलाता है। तो नाउन होता है, टी आई ओ एन लिखा हुआ है इसमें, ठीक है। अब पैशन आपने यहाँ पे लिखा ही हुआ है इसमें, तो बाकी मैनिया वगैरह आप ऑब्सेशन वगैरह यहाँ पे नोट कर सकते हैं।
देखिए कैसे। प्री ऑक्यूपेशन लिख लेना, शायद हमने कल ही पढ़ा होगा एक वर्ड, प्री ऑक्यूपेशन। वर्ड ज़्यादा याद नहीं हो रहे कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जो मेन वर्ड लिखा हुआ है ना वो उसका मीनिंग जरूर पता होना चाहिए। जरूरी नहीं आपको चार सिनोनिम पता हो, पांच सिनोनिम पता हो, एक एक भी करेंगे तो भी काम चलेगा, एक एक भी करेंगे तो भी काम चलेगा, बस याद रहना चाहिए, आप उसके यूज टू हो जाने चाहिए, इतना ध्यान रखना, ठीक है। प्री ऑक्यूपेशन लिख दे, मैनिया लिख लेना, ये भी जुनून ही होता है एक तरह का, ठीक है, मैनिया, लेकिन शॉर्ट लिव्ड, ध्यान रखना। ब्यूटीफुल ये सभी जानते हैं, एडजेक्टिव होता है हैंडसम। इसके लिए एक और अच्छा मीनिंग दे सकता हूँ मैं आपको, एडोनिस। एडोनिस ये काफ़ी अच्छा मीनिंग है। यंग एज के कारण जो सुंदरता होती है उसे एडोनिस बोला जाता है। स्टाइलिश डेबोनेयर होता है, उसे भी आप यहाँ पे लिख सकते हैं, debonair, D E B O N A I R, ठीक है, ये इसका सिनोनिम हो जाएगा। मोमेंटस, मोमेंटस होता है इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण, ये भी एक एडजेक्टिव होता है, फिफ्टीन, ठीक है, ये भी एक एडजेक्टिव होता है। इसके लिए एक वर्ड लिख लेना, विटल, विटल इंपॉर्टेंट, ठीक है। एसेंशियल, विटल लिखना बहुत अच्छा वर्ड है मोमेंटस का, इंपॉर्टेंट, विटल, एसेंशियल लिख लेना एक वर्ड, एसेंशियल भी जरूरी होता है, इंपॉर्टेंट ही होता है, essential, E double S E N T I A L, essential. Next देखिएगा, क्वीवर। क्वीवर का मतलब होता है कांपना, ट्रेम्बल लिखा हुआ है यहाँ पे, एक वर्ड लिखा हुआ है ट्रेम्बल, ये वर्ब होता है, ध्यान रखना। एक वर्ड होता है ट्रेम्बल लिखा हुआ, एक शेक होगा इसमें, shake, shake, S H A K E. Shake का मतलब अभी कल बताया था, शेक का मतलब वो जो वाइब्रेट होती है, हिलती है, जैसे आम को डाल दिया और वाइब्रेशन करके उसे हिला दिया, वो शेक बन गया, शेक का मतलब हिला दिया, ठीक है ना। शीशी लेते हो ना दवाई की, उस पर लिखा हुआ होता है शेक बिफोर यूज, इसका मतलब क्या है, उसे हिला लो, ठीक है ना। एक वर्ड होता है शेक, कहते हैं ना भगवान की भलाई के लिए, वो ये शेक होता है, एस ए के ई, ठीक है ना, for God sake, for God sake लिखा हुआ है। ट्रेम्बल और shake with a slight rapid motion, slight trembling movement और sound, specially one caused by a sudden strong emotion. बात समझ में आ गई? कोई भी इमोशन के कारण जब इंसान कांपने लगे या कोई भी कंपन, ट्रेम्बल कहलाता है, वाइब्रेट, वाइब्रेट। अगर आपको ध्यान हो ना, कम हम कल हमने इसका एक मीनिंग और पढ़ा था, एजिटेट, एजिटेट।
Agitate, A G I T A T E, agitate, vibrate. उम्मीद कर रहा हूँ कि बैठे होंगे बिल्कुल शांति से, कॉपी पेंसिल लेके बैठे होंगे, उतार रहे होंगे, रजाई में मुंह देकर नहीं बढ़ रहे होंगे, ठीक है। वो क्या बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है, मैं बिल्कुल अब भी आपसे कह रहा हूँ, बिल्कुल ध्यान से पढ़ें और पूरा एंड तक पढ़ें, क्लियर है। पार्ट्स ऑफ स्पीच जितना ज़्यादा ज़रूरी है उतना ज़्यादा वो क्या है हमारे लिए समझने के लिए। अगर ये दोनों चीज़ हमारे हाथ में तो ये समझ के चलना इंग्लिश लैंग्वेज हमारे हाथ में, ठीक है। चलिए, एडुलेशन नाउन होता है, नाउन इसका मतलब होता है चापलूसी, फ्लैटरी यहाँ पे लिखा हुआ है, सर्विलिटी आप लिख लो, सर्विलिटी, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ एक वर्ड एडमायरेशन और प्रेज, एक्सेसिव, इसे जरूर जोड़ना। एडमायरेशन होता है प्रशंसा, प्रेज का मतलब भी प्रशंसा करना होता है, लेकिन जब ज़्यादा आप करने लगे तो ज़्यादा प्रशंसा करना ही किसी की वो क्या कहलाता है, चापलूसी ही कहलाता है, क्लियर है। तो यहाँ पे वर्ड जो लिखा हुआ है ना, उन्हें ध्यान में रखें, उन्हें बिल्कुल ध्यान में रखें। <clears throat> एडुलेशन के ये पार्ट यहाँ से एक तो एडमायरेशन, एक्सेसिव एडमायरेशन और एक्सेसिव प्रेज, क्लियर है। चलिए नोटिफिकेशन आने लगे हैं अपने भी। नेक्स्ट, कंटेम्पलेशन क्या होता है? मेडिटेशन होता है, कंसिडरेशन होता है। कंटेम्पलेशन क्या मतलब होता है? Meditation, the action of looking thoughtfully at something for a long time, ठीक है। मेडिटेशन नहीं, कंसिडरेशन नाउन होता है, चिंतन, जिसको क्या बोलते हैं हम, चिंतन बोलते हैं, नाउन हो गया। मेडिटेशन है, कंसिडरेशन लिख लीजिए, कंसिडरेशन। नेक्स्ट देखिए, डिलीजेंट, डिलीजेंट होता है एडजेक्टिव, इसका मतलब होता है परिश्रमी। इंडस्ट्रियस लिख लीजिए, इंडस्ट्रियस लिखना, D U S T R I O U S, ठीक है ना। हार्ड वर्किंग बोलते हैं इसको, एडजेक्टिव होता है। डिलीजेंट का मतलब क्या होता है? हार्ड वर्किंग, हार्ड वर्किंग, परिश्रमी, जो परिश्रम करते हैं, क्या करते हैं? परिश्रम। हैविंग और showing care and conscientiousness in one's work और ड्यूटीज, ठीक है। इंडस्ट्रियस मैं लिख के दिखा देता हूँ कैसे लिखना है आपको। I N D U S T R I O U S, industrious लिखना है आपको, लिखना है लेबोरियस।
Laborious, L A B O R I O U S, laborious, laborious. यदि आपको सही बात बताऊं तो आज बाहर हूं मैं और वहीं से वीडियो शूट कर रहा हूं आप लोगों के लिए, देख सकते हैं बिल्कुल, देखिए बिल्कुल बाहर है, कार में बैठा हुआ हूँ और कार में बैठा हुआ ही आपके लिए वीडियो शूट कर रहा हूँ, जो कि बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अपना सब काम चलता रहे साथ साथ, बच्चों को उनका मैटर मिलता रहे तो काफ़ी अच्छी बात होगी। ये क्या हो गया, सॉरी, कुछ सेकंड वेट करिएगा, एक मिनट रुकिए। अच्छा, वो क्या ये सारी आपके एग्ज़ाम में आई हुई है, ओके, तो इसमें कोई टेंशन नहीं लेना कि कहाँ से है, बिल्कुल बेफिक्र होकर पढ़ना, बिल्कुल बेफिक्र होकर पढ़े। चलिए नेक्स्ट हमारा क्या रह रहा था यहाँ से, इंडस्ट्रीज हो गया था ना जी। नेक्स्ट आता है हमारे सेंश्योर, क्योंकि ट्वेंटी ही आज करेंगे, नेक्स्ट अब आगे करेंगे पूरा। आपको ये पूरी बुकलेट कराऊंगा, टेंशन ना लो, पूरी बुकलेट कराऊंगा, अपनी क्लासेस में कराता हूँ तो आपको भी मैं कराऊंगा पूरा नेट पे प्रोवाइड। सेंश्योर का मतलब होता है निंदा करना, वर्ब होती है क्रिटिसाइज, क्रिटिसाइज लिखा हुआ है, ठीक है ना, क्रिटिसाइज। कंडेम्न लिखना एक वर्ड, कंडेम, डिफेम लिख लीजिएगा, defame, D E F A M E, defame, ठीक है। तो ये आपकी आज की वोकैब थी, ये ट्वेंटी आपके वर्ड्स थे, बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा बच्चों, ठीक है, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। और मैं आपसे अब भी कह रहा हूँ कि आप यदि लगे रहेंगे तो मैं लगा रहूँगा, और यदि आप छोड़ के भागेंगे तो फिर आप भी जानते हैं, जब आप ही नहीं रुकेंगे तो फिर मैं क्या करूँगा। लेकिन मैं पूरा डिटर्मिनेशन का पक्का हूँ, मैं पूरा रुका रहूँगा और आपके साथ बिल्कुल लगा रहूँगा इस चीज़ को लेकर, ठीक है। एग्ज़ाम में अभी आपके अप्रैल मई में एग्ज़ाम होंगे तो बिल्कुल लगे रहिए, वो क्या अब आपको यहाँ से मिलती रहेगी, क्लियर है। और बाकी जो भी आपकी प्रॉब्लम्स हो वो आप कमेंट सेक्शन में डाल दीजिएगा। तो आप सभी को आज के लिए राम राम, नमस्ते, बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।